YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए जो हम अपनी क्लास कर रहे हैं, यह हमारा क्लास होती है DSSSB library की हम क्लास कर रहे हैं, डी library की हम तैयारी कर रहे हैं। ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए, ओल्ड पेपर की बुक आपको साइट पर मिल जाएगी। कीमत है तीस रुपये। तीस रुपये में आपको DSSSB के आपके पेपर आपको मिल जाएंगे। और अगर आपको kvs के पेपर अगर आपको चाहिए, kvs के ओल्ड पेपर भी आप अगर परचेज़ करना चाहते हो वो भी आप परचेज़ कर सकते हो। उसकी कीमत भी आपकी तीस रुपये रखी गई है। और जो UGC NET, UGC NET के पेपर आपके library की हम बात करें तो library के पेपर आपको UGC NET के आपके पेपर है सौ रुपये, सौ रुपये की आपकी कीमत रखी गई है। यानी जो आपके ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए वो आपको kvs हो, DSSSB हो या फिर आपका UGC NET के पेपर अगर आपको चाहिए तो आप परचेज़ कर लीजिए। जब तक आपका अभी तक आपके एग्ज़ाम डेट आपकी नहीं आई है तो तब तक क्या आपको जितने भी आपके ओल्ड पेपर हैं वो आपके kvs के हो, DSSSB के हो, nvs के हो या फिर आपके अदर जो आपका पेपर होता है, जो भी आपके library के आपका पेपर होता है, एमपी का हो, बिहार का हो, कहीं का भी आपका जो पेपर होता है, ओल्ड पेपर आप library के सभी आप निकाल लीजिए, उसका बेनिफिट आपको मिलेगा। चलिए अब हम अपने क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन अब आपका नेक्स्ट पेज की ओर बढ़ेगी। चलिए आज का हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्वेश्चन इलेवन में आपका दिया गया है क्या, जो आपका है क्वेश्चन इलेवन। चलिए क्वेश्चन है अब आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन, UDC में दो अपूर्ण विराम चिन्हों का इस्तेमाल क्या इंगित करने के लिए किया जाता है? तो जो आपको UDC में जो आपका है दो अपूर्ण विराम चिन्हों का जो यूज़ है वो किसको इंगित करने के लिए किया जाता है? तो ये आपके जो चिन्ह है ये किसका यूज़ करने के लिए आपका इंगित किया जाता है? तो UDC की जो फुल फॉर्म होती है, UDC की फुल फॉर्म क्या होगी? UDC की फुल फॉर्म होती है यू से आपका बनेगा यूनिवर्सल, you से क्या हुआ आपका यूनिवर्सल होगा, डी से आपका डेसिमल, डी से क्या आपका डेसिमल आपका हो गया, सी से आपका हो गया क्लासिफिकेशन, सी से क्या बनेगा आपका, सी से बनेगा क्लासिफिकेशन, सी से आपका बनता है क्लासिफिकेशन। तो UDC जो आपका यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन को पहली बार, पहली बार किसने प्रस्तुत किया था? तो किसने ये आपका किया था? तो UDC जो आपका ये पहली बार यानी फर्स्ट यानी प्रथम बार, प्रथम बार ये किसके द्वारा आपका प्रस्तुत किया गया था? ये था आपका हेनरी, जो आपका Henri Lafontaine, Henri Lafontaine, Fontaine and Paul Otlet, and Paul Otlet के द्वारा, पॉल ओटलेट के द्वारा ये कब, पॉल ओटलेट ने 1895, 1895 में कहाँ पर, 1895 में ब्रुसेल्स में, ब्रुसेल्स में ये आपका क्या था, कहाँ पर, ब्रुसेल्स में, ब्रुसेल्स जो आपका है वहाँ पर क्या किया था, ये आपका प्रस्तुत किया था। तो ब्रुसेल्स में ये आपका प्रस्तुत किया गया था किसके द्वारा, जो आपका हेनरी लो फोंटेन और पॉल ओटलेट के द्वारा 1895, अठारह सौ पचानवे में, अठारह सौ पचानवे में ब्रुसेल्स में आपका प्रस्तुत किया गया था। तो जो यूनिवर्सल है यू की यूनिवर्सल, जो यूडीसी आपका, यूडीसी की फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन, जो प्रस्तुत किया था वो किसके द्वारा ये आपका प्रस्तुत किया गया था, हेनरी लो फोंटेन और पॉल एटेल दो ही आपके थे, इनके द्वारा 1895 में ब्रुसेल्स में प्रस्तुत किया गया था। चलिए अब जो आपका यूडीसी का जो पहला संस्करण था, अब संस्करण जो था यूडीसी का, यूडीसी का पहला संस्करण, पहला संस्करण कब हुआ था, तो पहला प्रथम जो संस्करण है वो कब किया गया था, तो पहले संस्करण की अब हम बात कर रहे हैं। तो पहला संस्करण आपका था 1905, 1905 में आपका पब्लिश्ड किया गया था। क्या किया गया था, 1905 में, 1905 में ये आपका पब्लिश्ड किया गया था। यूडीसी के क्या सात संस्करण में से आपके चार आपके पूरे, यूडीसी के टोटल कितने संस्करण है, यूडीसी के जो संस्करण है सात संस्करण आपके हैं, सात संस्करण आपके हैं। तो सात में से आपके चार आपके पूर्ण हुए, चार आपके क्या हुए, सात में से आपके सात संस्करण आपके हुए थे। यूडीसी यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन, इसमें से आपके चार आपके पूर्ण हुए थे, चार जो संस्करण है पूर्ण आपके संस्करण हुए थे। तो चार क्या हुए थे आपके पूर्ण, इसमें आपके संस्करण हुए थे। इसमें सबसे पहला, पहला नंबर पर क्या आपका पहला आपका है, पहला संस्करण आपका हुआ था 1905 में फ्रेंच में, 1900 पहला। चलिए अब जो चार संस्करण आपके हैं, कौन से चार संस्करण, तो चार में से आपका जो पहले नंबर पर आपका हुआ था कब, 1905 में, ये आपका फ्रेंच में हुआ था। कहाँ पर, फ्रेंच में आपका हुआ था। सेकंड है अब आपका दूसरा जो आपका संस्करण हुआ था ये आपका 1927 में हुआ था, ये भी आपका फ्रेंच में हुआ था। फिर आपका तीसरा है 1934 में ये आपका हुआ था, कब, 1934 में जर्मन में आपका, ये जर्मनी में आपका हुआ था। तो 1934 में जर्मनी में हुआ था। फिर आपका चौथे नंबर पर आपका 1943 में, 1943 में ये आपका अंग्रेजी और तीन संक्षिप्त में आपका तीन संक्षिप्त था। इसमें आपका चलिए 1943 में ये आपका हुआ था अंग्रेजी में, अंग्रेजी। फिर इसमें से क्या था आपके जो तीन आपके संक्षिप्त है, चार आपके कंप्लीट हुए थे, पूर्ण आपके हुए थे, और तीन क्या रह गए थे आपके संक्षिप्त रह गए थे। तो ये चार आपके जो पूरे हुए हैं वो कौन कौन सात संस्करण में से आपके चार जो आपके पूरे हुए थे, इसमें आपका 1905 में आपका फ्रेंच वाला है, 1927 में फिर आपका फ्रेंच में, 1934 में जर्मनी में, और 1943 में आपका अंग्रेजी में हुआ। चलिए अब जो तीन आपके संक्षिप्त हैं उन्हें देखते हैं। तीन जो आपके थे क्या थे संक्षिप्त, तो संक्षिप्त वालों को अब हम देखेंगे। तो तीन क्या थे आपके संक्षिप्त आपके थे, तीन थे आपके संक्षिप्त। तो पहला क्या है आपका, पहले नंबर पर अब आपका 1948 में, 1948 में आपका ये अंग्रेजी, ये भी क्या है आपका अंग्रेजी है, 1948 अंग्रेजी में आपका पब्लिश्ड हुआ था। अब आप आगे है सेकंड, दूसरा आपका है उन्नीस सौ सत्तावन, नाइनटीन फिफ्टी सेवन, ये भी आपका अंग्रेजी में पब्लिश्ड हुआ था। फिर आपका तीसरा है 1961, ये भी आपका अंग्रेजी में क्या हुआ था, पब्लिश्ड आपके किए गए थे, पब्लिश्ड किए गए थे। तो ये तीन आपके थे जो अंग्रेजी में आपके पब्लिश्ड हुए थे, जो कि संक्षिप्त है। चार इसमें आपके पूर्ण हुए थे, जो एक आपका 1905 में जो था फ्रेंच में पब्लिश्ड हुआ था, 1927 वाला भी आपका फ्रेंच में पब्लिश्ड हुआ था, जर्मनी में आपका 1934 वाला पब्लिश्ड हुआ था, और 1943 में भी आपका अंग्रेजी में पब्लिश्ड हुआ था। तो यूडीसी में आपका क्या था, मिश्रित अंकन का यूज़ आपका क्या था, तो मिश्रित जो आपका मिक्सचर अंकन का इसमें आपका यूज़ किया गया था। तो डबल जो आपका कोलन है, डबल कोलन का जो यूज किया जाता है वो कैसे यूज किया जाता है, डबल कोलन जो मिश्रित आपके मिक्सचर जो सब्जेक्ट होते हैं उनके अंकों को क्या किया जाता है, डबल इसमें किया जाता है, डबल कोलन में आपका दर्शाया जाता है या फिर डबल कोलन से उन्हें इंडिकेट आपका किया जाता है, डबल कोलन से इंडिकेट किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पर आप कैसे, एग्जाम्पल जैसे आपने six two two point three four one point one, फिर आपका डबल कोलन आपका आएगा, डबल कोलन, फिर आपका आएगा three three eight point one two four point four, ये आपका होता है, ये आपका क्या डबल कोलन से आपको तो इसे आपका जो बीच में क्या आपका डबल कोलन से इसमें आपको इंडिकेट किया गया, यूज़ आपका डबल कोलन का इसमें यूज़ आपका किया गया था। चलिए अब एग्जाम्पल के तौर पर आपको दिखाई दिया, तो इसमें आपके सात आपके संस्करण थे, सातों संस्करण आपको बता देगी। चार इसमें आपके पब्लिश्ड हुए थे, चार जो थे आपके पूरे हुए और तीन आपके इसमें संक्षिप्त रह गए थे। तो इसमें UDC आपके यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन आपका होता है। तो उसके ऑप्शन अब हम देखेंगे। ऑप्शन है अब आपका स्थान, ऑप्शन बी क्रम निर्धारण, ऑप्शन बी क्या आपका क्रम निर्धारण, ऑप्शन सी समय, ऑप्शन डी प्रपत्र। तो राइट आंसर क्या है? राइट आंसर इसमें पूछा गया है क्वेश्चन इलेवन का, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन बी क्रम निर्धारण इसका राइट आंसर होगा। क्रम निर्धारण क्या आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व में पूछा गया है मिलियन पुस्तक परियोजना किसकी पहल थी? जो आपकी मिलियन पुस्तक परियोजना है वो किसकी पहल थी? मिलियन बुक जो प्रोजेक्ट आपका था, जो मिलियन बुक प्रोजेक्ट है वो, चलिए पहले हम देखते हैं जो million million book million book project, million book project आपका कब से कब तक रहा? ये आपका दो हज़ार सात आठ में, दो हज़ार सात आठ से आपका कार्नेगी मेलन यूनिवर्सिटी और स्कूल ऑफ कंप्यूटर साइंस और यूनिवर्सिटी library में आपका था। कहाँ पर था जो आपका था ये कार्नेगी, कौन कहाँ पर? दो हज़ार सात आठ से क्या था ये आपका Carnegie, Carnegie, Carnegie Mellon University, Carnegie Mellon University school of university school of computer of computer science, computer science और यूनिवर्सिटी, साइंस और यूनिवर्सिटी library, यूनिवर्सिटी library में आपका था। कहाँ पर यह आपका स्थित था? जो सिचुएटेड आपका था पिट्सबर्ग, पिट्सबर्ग, पिट्सबर्ग में यह आपका स्थित था, पिट्सबर्ग में। कहाँ पर था ये? पिट्सबर्ग में आपका स्थित था। चलिए अब जो आपका इसमें ऑप्शन आपका दिया गया, ऑप्शन है मिशिगन विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी कार्नेगी मेलन विश्वविद्यालय, ऑप्शन सी हार्वर्ड विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी पिट्सबर्ग विश्वविद्यालय। तो राइट आंसर क्या है? जो मिलियन पुस्तक परियोजना थी उसकी पहल कहाँ से? ये आपका दिया गया कार्नेगी मेलन से। कहाँ से? कार्नेगी मेलन से। तो यही क्या आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी कार्नेगी मेलन विश्वविद्यालय। ऑप्शन बी क्वेश्चन ट्वेल्व का ऑप्शन बी राइट आंसर आपका है। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन दिया गया, इसमें पूछा गया है ग्रंथपरक वर्गीकरण बीसी किसने विकसित किया था? तो जो आपका ग्रंथपरक आपका वर्गीकरण है बिब्लियोग्राफिक, जो आपका बिब्लियोग्राफिक आपका है बिब्लियोग्राफिक जो क्लासिफिकेशन है वो किसने डेवलप किया था? तो क्लासिफिकेशन जो डेवलप्ड है वो किसने किया था? कौन सा क्लासिफिकेशन? बीसी जो ग्रंथ का आपका वर्गीकरण है वो किसने विकसित किया था, किसने डेवलप्ड किया था? तो किसने डेवलप किया था? ये आपका क्या था? द बिल्स ग्रंथ सूची क्या है आपकी? एक library क्लासिफिकेशन है, एक library क्लासिफिकेशन सिस्टम आपका है जो आपका the bills, the bills, the, the bills एक तरह का जो ग्रंथ सूची आपकी है, द बिल्स ग्रंथ सूची, द बिल्स ये आपका है द बिल्स ग्रंथ सूची, बिब्लियोग्राफी, बिब्लियोग्राफी एक क्या आपकी library, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन सिस्टम है। क्या है? लाइब्रेरीज क्लासिफिकेशन सिस्टम आपका है, जिसे किसने, जो आपका हेनरी है, हेनरी, हेनिर, हेनरी बिल्स, हेनरी बिल्स ने, हेनरी बिल्स ने 1870 से लेके 1870 से लेके 1955, 1955 तक, 1870 से लेके 1955 तक ये आपका बनाया गया था। तो किसने बनाया था? हेनरी बिल्स ने बनाया था। कब से कब तक? 1870 से लेके 1955 द्वारा पचपन में ये आपका बनाया गया था। और 1940 और तिरपन के बीच में चार संस्करण आपके पब्लिश्ड किए गए थे। जो चार संस्करण पब्लिश्ड हुए हैं, कितने संस्करण? चार जो आपके संस्करण थे, चार संस्करण जो आपके पब्लिश्ड हुए हैं वो कब हुए हैं? ये आपका पब्लिश्ड जो आपके हुए हैं चार संस्करण, ये आपके 1942 लेके 1940 और 1953 में, 1953 में आपके चार जो संस्करण हैं इन्हीं के बीच में आपके पब्लिश्ड किए गए थे, जो कि क्या थे? मूल रूप से आपके, मूल रूप से या क्या थे ये आपके संयुक्त राज्य अमेरिका में आपके तैयार किए गए थे। यूएसए में क्या किए गए थे? ये रेडी आपके किए गए थे। तो कितने संस्करण थे? चार संस्करण थे जो कि आपके 1942 लेके 1953 में आपके पब्लिश किए गए थे, जो पूरी तरीके से आपके यूएसए में रेडी आपके किए गए थे। तो इसमें जो आपका क्वेश्चन पूछा गया था, ग्रंथ पर जो बीसी का विकसित है वो किसने किया था? बिब्लियोग्राफी क्लासिफिकेशन डेवलप किसने किया था? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आपका है Betty Brown, option B H E Bliss, option C S R Ranganathan, option D S C Bradford. तो राइट आंसर क्या है इसका? क्वेश्चन 13 का राइट आंसर आपका है एच ई ब्लिज। क्वेश्चन जो आपका 13 है इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन बी है H E Bliss. H E Bliss ने यह आपका डेवलप्ड किया था।
एच ई ब्लीज ने आपका करा था। ये कब किया था? एट्टीन। अगर डेट आपसे ईयर आपसे पूछने लगे तो 1870 से लेके 90, या आपका 1870 से लेके 1955, 1870 टू 1955 में ये आपका रेडी किया गया था। चलिए नेक्स्ट, अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, थ्री कार्ड प्रणाली मुख्य रूप से पुस्तकालयों में इनमें से किस काम के लिए इस्तेमाल की जाती है? जो तीन कार्ड की जो प्रणाली है वो मेन जो आपका रूप है वो पुस्तकालयों में किस काम के लिए यूज किया जाता है? ऑप्शन ए पुस्तक परिसंचरण, ऑप्शन बी क्रम चयन, ऑप्शन सी पुस्तक चयन, ये आपका चयन है पुस्तक चयन, ऑप्शन डी कर्मों के अधिग्रहण और नियंत्रण। तो तीन कार्ड की जो प्रणाली है वो क्यों आपकी की जाती है? तो त्रिपृथक जो आपकी प्रणाली है, जो तीन कार्ड वाली प्रणाली है, वो उसका जो निर्माण था, निर्माण किसने किया है? निर्माण किया है डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने। डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने इसका निर्माण किया है। डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने इसका निर्माण किया है। किसका? जो आपकी तीन कार्ड वाली आपकी प्रणाली है। कब कब इसका निर्माण किया गया था? तो निर्माण किया गया था 1930 में, 1930 में, 1930 में जो आपका मद्रास विश्वविद्यालय है, मद्रास यूनिवर्सिटी है, विश्वविद्यालय है, वहाँ पर इसका निर्माण किया गया था। किसके द्वारा निर्माण किया गया था? डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा 1930 में, 1930 में इसका निर्माण आपका किया गया था। तो तीनों जो आपकी प्रणाली है तीन कार्ड वाली, वे कौन कौन सी इसमें आपकी प्रणाली है, चलिए अब उन्हें देखते एक एक करके उनके बारे में जानेंगे। पहले नंबर पर आपके है जो तीन कार्ड वाले में से पहली क्या है आपकी, पहली है पंजीकरण का पंजीयन कार्ड। पहला क्या है आपकी पंजीयन कार्ड है, पंजीयन कार्ड आपकी होती है। दूसरी आपकी जांच का जांच पत्रक होती है। दूसरी क्या आपकी जांच पत्रक होगी। तीसरी आपकी होती है क्लासिफाइड कार्ड, क्लासिफाइड कार्ड तीसरी होती है क्लासिफाइड कार्ड। तो ये तीनों आपकी होती है। त्रिप जो त्रिपथक प्रणाली होती है, त्रिपथक जो सिस्टम है आपका, ये डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा 1930 में मद्रास यूनिवर्सिटी में आपका इसका निर्माण किया गया था। तीन इसकी जो कार्ड की आपकी है, ये पहली आपकी पंजीयन कार्ड होती है, दूसरी जांच पत्रक होती है, तीसरी आपकी क्लासिफाइड कार्ड आपकी होती है। जो पंजीयन कार्ड में आपका क्या होता है, ये पूरी तरह से क्या होती है आपकी पीरियोडिक के नाम से ये आपका तैयार किया जाता है। किसके नाम से? पीरियोडिक, पीरियोडिक के नाम से ये आपका रेडी किया जाता है। जो पंजीयन वाला पंजीयन कार्ड है ये किसके नाम से तैयार आपका होता है? ये आपका होता है पीरियोडिक के नाम से, पीरियोडिक के नाम से ये आपका रेडी किया जाता है। इसमें इस कार्ड में क्या होता है, जो शीर्षक होता है, शीर्षक हो गया आपका, इस कार्ड में होता है आपका शीर्षक, प्रकाशक, विक्रेता वर्ग संख्या, विक्रेता की जो वर्ग संख्या है वो होती है विक्रेता वर्ग संख्या, आदेश संख्या, दिनांक होता है, नोट होता है, वॉल्यूम होता है, वर्ष होती है और आपका वाउचर की संख्या होती है और भुगतान की वार्षिक सदस्यता की तिथि इसमें आपकी होती है। तो जारी करने की तिथि और प्रकाशन की तारीख आदि इसमें आपके आती है। ये सभी क्या आपका, ये सभी इसमें पंजीयन कार्ड में आपका मेंशन किया जाता है। फिर आपका जांच पत्रक है, तो जांच पत्रक में आपका क्या आता है, जांच पत्रक में आपका आता है शीर्षक, आवधिकता, वॉल्यूम, अनुस्मारक की संख्या, तिथि, librarian के प्राथमिक विवरण शामिल होते हैं। librarian के क्या होते हैं, प्राथमिक जो विवरण होते हैं वो सभी इसमें शामिल आपके होते हैं। फिर क्लासिफाइड जो कार्ड है आपका थर्ड नंबर पर क्लासिफाइड कार्ड है। इस कार्ड को पाठक को जानना क्या होता है, इजी होता है। इसमें क्या होता है, जब पुस्तकालय आपकी है, library जो आपके, उसमें स्पेशल सब्जेक्ट पर कौन सी जो आपकी पत्रिकाएं होती है वो प्राप्त होती है, ये सभी आपको एक क्लासीफाई यानी इसमें आपको एक वर्गीकृत क्रम में आपको अरेंज करना होता है। तो एक आपको क्लासिफाइड कार्ड में ही आपका आता है। किसमें आता है, क्लासिफाइड कार्ड में आता है। चलिए अब इसके ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है अब आपका पुस्तक परिसंचरण, ऑप्शन बी क्रम चयन, ऑप्शन सी पुस्तक चयन, ऑप्शन डी कर्मों के अधिग्रहण और नियंत्रण। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, क्वेश्चन फोर्टीन का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी है, कर्मों के अधिग्रहण और नियंत्रण। क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन डी राइट आंसर आपका है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है question fifteen, F R B R संरचना द्वारा समर्थित उपयोगकर्ता कार्यों का सही क्रम पहचानें। सही क्रम क्या करना है आपको पहचानना है। तो सबसे पहले जो आपका एफ आर बी आर दिया है, इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है, एफ से आपका होता है फंक्शनल, एफ से क्या होगा आपका, एफ से आपका बनता है फंक्शनल, आर से आपका हो गया रिक्वायरमेंट्स, आर से क्या बनेगा आपका, आर से होगा रिक्वायरमेंट्स, आर से आपका रिक्वायरमेंट्स है। ऑफ बी से आपका बनता है बिब्लियोग्राफी, बी से क्या होगा आपका बिब्लियोग्राफिक आपका होता है, बिब्लियोग्राफिक, बी से आपका बिब्लियोग्राफिक होता है। आर से आपका रिकॉर्ड हो गया, आर से क्या बनेगा आपका रिकॉर्ड्स आपका बनेगा। तो functional requirement of bibliographic record ये आपकी फुल फॉर्म होते हैं। तो इसकी जो आपकी ये एक तरह से आपकी वैचारिक इकाई है, वैचारिक आपकी यूनिट आपकी होती है। फिर आपका जो इफ्ला के द्वारा ये क्या की गई थी आपकी डेवलप्ड की गई थी। तो इफ्ला के द्वारा किसके द्वारा ये आपकी डेवलप्ड की गई है, डेवलप्ड ये आपकी इफ्ला के द्वारा की गई है। डेवलप्ड किसके द्वारा की गई है, इफ्ला के द्वारा ये आपकी डेवलप की गई है। इफ्ला की फुल फॉर्म क्या होती है, इफ्ला की फुल फॉर्म होती है international federation, international international federation of international federation of library of library association, library association and इंस्टीट्यूशन एंड इंस्टीट्यूशन आपकी क्या होता है, इफ्ला की ये फुल फॉर्म आपकी होती है। तो इसकी ये एक तरह से क्या होती है, आपकी ऑनलाइन जो यूज़र्स होते हैं उनकी दृष्टि से ऑनलाइन आपकी library को कैटलॉग करती है और पुनः प्राप्ति यानी यूज़र्स के पास ये आपकी ऑनलाइन रूप में आपकी अवेलेबल होती है। तो यूज़र जो आप इसका बेनिफिट उठाते हैं वो क्या ऑनलाइन मीडियम से इसका बेनिफिट आप उठा सकते हैं। तो ये आपके ऑनलाइन से आपकी रिलेट है, संबंधित आपकी रखती है, तो ऑनलाइन से यूज़र्स इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। इसमें क्या होता है, जो प्रयुक्त आपका होता है उसमें खोज, पहचान और चयन प्राप्ति आपको करनी होती है कि क्या आपको पढ़ना है। तो इसमें आपका दिया गया, अब इसके हम ऑप्शन देखेंगे। चलिए अब एक एक करके इसके ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए अब आपका खोजे, चुने, पहचाने, प्राप्त करें। ऑप्शन बी खोज, पहचान, चुने, प्राप्त करें। ऑप्शन सी चुने, पहचाने, खोजे, प्राप्त करें। ऑप्शन डी पहचाने, चुने, प्राप्त करें, खोजे। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन 15 का? राइट आंसर आपका है खोजे, पहचाने, चयन और प्राप्त करें। ये क्या होगा इसका राइट आंसर आपका है क्वेश्चन 15 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपका सेकंड जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 अब आपका दिया गया, इसमें है इनमें से क्या विशेष पुस्तकालयों में एक संकलन नहीं है। क्वेश्चन 16 में पूछा गया है इनमें से क्या विशेष जो आपकी पुस्तकालयों में क्या एक संकलन आपका नहीं है। ऑप्शन ए संगठन के भीतर उत्पन्न हुई सूचना जैसे शोध रिपोर्ट, कार्य दस्तावेज, समाचार पत्रिका, बिक्री साहित्य आदि। ऑप्शन बी पुस्तकों, पत्रिकाओं, रिपोर्ट आदि में उपलब्ध प्रकाशित सूचना। ऑप्शन सी यात्रा सूची, हास्य पुस्तकें, कला पुस्तकें, जीवनी, काल्पनिक आदि जैसी हल्की पठन सामग्री का ब्राउजिंग। ऑप्शन डी बाहरी सूचना अर्थात संगठन के बाहर उपलब्ध स्रोतों से एकत्रित सूचना। तो जो क्वेश्चन है आपका 16, इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर आपका है यात्रा सूची, हास्य पुस्तकें, कला पुस्तकें, जीवनी, काल्पनिक आदि जैसी हल्की जो पठन सामग्री का ब्राउजिंग, ये इसका राइट आंसर आपका है। तो ये क्या करती है, एक तरह से आपका एक विशेष और सीमित, एक विशेष और सीमित ग्राहक सेवा आपको प्रदान करता है, यानी स्पेशल आपका जो होता है ये कस्टमर को Service अपनी प्रोवाइड करती है। तो स्पेशल क्या होती है, कस्टमर को स्पेशल जो Service आपको प्रोवाइड करती है। तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन सी। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 17 है। क्वेश्चन 17 में पूछा गया इनमें से क्या एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। तो जो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है वो आपको बताना है, तो कौन सा वो है, ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर 70। तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर कौन सा होगा, चलिए अब इसके ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है अब आपका Firefox, option B Internet Explorer, option C Google, option D cafe.
ऑप्शन डी आपका दिया गया, ये आपका कैफे नहीं मकैफे, आपका मकैफे। ये क्या होता है आपका, इसमें मैं जो आपका मिशिंग है तो मैं मकैफे आपका होता है। तो इसमें पूछा गया है जो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर आपका है, तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर, एंटीवायरस जो सॉफ्टवेयर होता है वो क्या करता है, कंप्यूटर से वायरस जो आपका होता है वो सॉफ्टवेयर आपसे पूछा गया जो कंप्यूटर से वायरस, वोम्स और अन्य जो आपके मैलवेयर होता है उसका पता लगाता है। तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर क्या आपका, जो आपका वायरस को, वायरस हो गया आपका, वोम्स हो गया, ये आपका होता है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर। इसमें आपका क्या होता है, एंटीवायरस जो आपका सॉफ्टवेयर आपका होता है, anti antivirus software, antivirus software, antivirus software, antivirus software क्या होता है आपका, इसमें आपका एक तो वायरस का पता लगाया जाता है, वोम्स का, और जो आपकी वोम्स हो गया आपका, और अदर जो आपकी अदर क्या होती है आपकी मैलवेयर का आपका पता लगाया जाता है। किसके द्वारा, ये आपका एंटीवायरस इसका जो सॉफ्टवेयर होता है वो इसका पता लगाता है। इसे क्या होता है, जो जो एंट इन सबको क्या करता है, जो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर होता है इन सबको जो वायरस, वॉर्म्स और अन्य मैलवेयर का पता लगाता है और इन सबों को रोकता है और क्या करता है, रिमूव करता जाता है, रिमूव आपका करता है। तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर आपका वायरस के साथ साथ क्या करता है, स्पाईवेयर और आपका एडवेयर को भी रिमूव करता है। या आपका एडवेयर जो आपका उसके भी आपको रिमूव करता है। तो अपडेट फीचर आपका अधिकांश क्या होता है, जो एंटीवायरस आपके होते हैं ये एंटीवायरस प्रोग्राम में ऑटो अपडेटर फीचर आपका शामिल करता है, ऐड आपका करता है, ऐड करता है। तो एंटीवायरस आपके किस तरह के आपके होते हैं, ये आपका है सबसे पहले आपका होता है क्विक लोक, क्यू क्विक, सबसे पहले पर आपका एग्जाम्पल है क्विक लोकल। पहला क्या होता है आपका जो क्विक लोकल आपका होता है, क्विक ये आपका है क्विक हिल, क्विक हिल आपका होता है। फिर आपका नोटन है, फिर आपका दिया गया M C F E, M C F E K seven etcetera. ये सभी क्या होते हैं आपके एंटीवायरस आपके होते हैं। तो कुछ जो आपके चलन में एंटीवायरस है वो आपके इस तरह आपके होते हैं। तो फायरफॉक्स और इंटरनेट क्या होता है, इसमें एक्सप्लोरर और वेब ब्राउजर है, तथा गूगल क्या होगा इसमें आपका सर्च इंजन है। गूगल जो आपका है ये आपका सर्च इंजन है, गूगल क्या आपका सर्च इंजन है। और फायरफॉक्स और इंटरनेट है जो आपके एक्सप्लोरर है, ये दोनों क्या आपके सर्च इंजन है, सर्च इंजन आपके हैं।
और जो मकैफे है इसका राइट आंसर है, जो कि आपका एक तरह से एंटीवायरस सॉफ्टवेयर आपका है। तो क्वेश्चन जो सेवनटीन है इसका राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन डी मकैफे। मकैफे जो आपका राइट आंसर है, जो कि आपका एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर में क्या करता है, वायरस वोम्स और जो आपके अदर जो आपके मेलवेयर का आपका पता लगाता है उन सभी को रोकता है और रोक रिमूव उसमें करता है। तो क्वेश्चन सेवनटीन का राइट आंसर आपका मकैफे है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर एटीन। क्वेश्चन एटीन में अब आपका पर्याय शब्दकोश पक्ष का विचार किसने विकसित किया था? जो पर्याय आपका है, पर्याय जो शब्दकोश पक्ष है आपका, इसमें जो विकसित आपका डेवलप किया था वो किसने किया था? Option A S R Ranganathan, S R Ranganathan, option B Jean Avison, option D C अब आपका जी भट्टाचार्य है, ऑप्शन डी डेरेक ओस्टिन। तो राइट आंसर क्या होगा? जो आपका पर्याय शब्दकोश है पक्ष है उसका जो विचार है वो किसने, तो ये आपका है जीन एविशन। क्वेश्चन एटीन का ऑप्शन डी जीन एविशन आपका राइट आंसर होगा। जीन एविशन क्या है इसका राइट आंसर आपका है। तो क्वेश्चन एटीन का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन क्या है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है अब आपका जन्मपूर्व सूची इनमें से किसका योगदान है? जो जन्मपूर्व की जो सूची है वो किसका योगदान है? Option A James D Brown, option B Melvil Dewey, option C ये आपका देवी की जगह डेवी है, ऑप्शन सी अब आपका C A Cutter, option D S R Ranganathan. तो राइट आंसर क्या आपका एस आर रंगनाथन, जिन्होंने क्या किया था जन्म पूर्व जो आपकी सूची है इसमें योगदान आपका दिया था। क्वेश्चन नाइनटीन का ऑप्शन डी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन ट्वेंटी है, इसमें आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में इनमें से क्या एक बहुभाषीय कृषि पर्याय शब्दकोश है? पर्याय शब्दकोश है। Option A Agrivoc, option B Agrisvoc, option C Agrovoc, option D Agrivoc. तो राइट आंसर क्या आपका, जो कि क्या है बहुभाषीय कृषि पर्याय शब्दकोश है। तो पर्याय जो आपका शब्दकोश है वो कौन सा होगा? पर्याय शब्दकोश इसमें आपका पूछा गया है। तो पर्याय जो शब्दकोश है वो आपका एग्रोवोक है, एग्रोवोक। तो एग्रोवोक क्या है आपका एक तरह से आपका बहुभाषीय कृषि पर्याय शब्दकोश है। तो ये आपका होता है एग्रोवोक। एग्रोवोक आपका एक ए पोर्टमैंट्यू, ए पोर्टमैंट्यू of agriculture and of agriculture and vocabulary and vocabulary vocabulary. एक क्या है ये आपकी बहुभाषी नियंत्रित आपकी शब्दावली या शब्दकोश आपकी है, जिसमें क्या होता है आपका खाद, इसमें क्या होता है आपका खाद हो गया, खाद होता है, पोषण आपका होता है, कृषि, खाद, पोषण, कृषि, मत्स्य पालन, मत्स्य पालन, मत्स्य पालन, वानिकी, वानिकी और जो आपका पर्यावरण सहित आपका पर्यावरण के साथ साथ क्या आपका यह आपका क्षेत्रों के हित में आपका शामिल होता है। इसमें जो शब्दावली में क्या होता है, जो शब्दावली आपकी है, शब्दावली पैंतीस हजार से भी अधिक क्या होती है, अवधारणाएं आपकी होती है, जो विभिन्न भाषाओं में आपके होते हैं। तो कितने भाषाओं में ये आपकी होती है, जो विभिन्न भाषाओं आपकी दी गई है, छः लाख, ये आपकी जो विभिन्न भाषा होती है छः लाख इकहत्तर हजार, इसमें आपकी विभिन्न आपकी भाषाएं होती है, लैंग्वेज आपकी होती है, विभिन्न भाषा या लैंग्वेज आपकी मेंशन होती है, मेंशन आपकी की जाती है। तो इसका क्वेश्चन ट्वेंटी का राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन सी एग्रोवोक। चलिए आप जो भी बच्चे चैनल पर नया है सबसे पहले वो चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप Share कीजिए। Thank you.